वेल्कम टो आवर चैनल फायर फाइटिंग इंजिरिंग इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टीम्टी के अप्डेटेट रेट के बारे में टीम्टी का अप्डेटेट रेट आचुका है मार्केट में रेट बहुत सारी जगहों पे एक हजार पर मेट्रिक टेन के हिसाब से डाउन हुआ है और वहुत सारी जगहों पे रेट हाई भी हुआ है चल्दो यह बात करते हैं सीधेये रेट की तरफ लेकर चलते हैं आपको कि किन-किन जगoubl पे क्या क्या रेट अब डाउन हुए हैं इस वीडियो में हम बात करेंगे चार सूथ के TMT सरिया के बारे में 18% आपको GST अलग से आड़ करनी पड़ेगी चलते हैं हम सिधे विरेट की तरफ बात करेंगे सबसे पहले उत्तर प्रदेश के कानपूर की कानपूर में TMT का रेट अभी 58,000 रुपए प्रती मेट्रिक टन बना हुआ है इसमें भी अभी कोई खास चेंजिस नहीं आया हुए है इस रेट में आपको 18% अलग से GST अड़ करनी पड़ेगी जो भी हम आपको रेट बताएंगे हर रेट में आपको 18% अलग से GST अड़ करनी पड़ेगी गाजियाबाद की बात करते हैं गाजियाबाद में भी TMT का प्राइज 55,300 रुपए प्रती मेट्रिक टन है गाजियाबाद के बाद उत्तर प्रदेश की अगले सहर की तरफ चलते हैं देखते हैं कि वहाँ पे अभी रेट में क्या उचालाया है बात करेंगे अगर हम मुझफर नगर की तो मुझफर नगर में TMT का रेट अभी 54,500 रुपए प्रती टन बना हुआ है बहुत सारी जगाओं पे रेट डाउन भी हुए हैं और कुछी ऐसे सहर हैं जहां पे रेट हाई हुए है बात करेंगे इसके बाद लखनोव की तो लखनोव में अभी TMT का रेट 66,000 रुपए प्रती टन बना हुआ है यानि कि 67,000 रुपीज पर मेट्री टन के इसाब से अभी लखनोव में TMT का रेट बना हुआ है ये बात हुए उत्तर प्रदेश की अब चलते हैं आने राज्यों की बात कर लेते हैं बात करते हैं पंजाब के मंडी गोबिंदगर की मंडी गोबिंदगर में अभी TMT का रेट क्या बना हुए इसके बारे में चान लेते हैं तो मंडी गोबिंदगर में भी TMT का रेट 56,500 रुपे प्रती मैट्रिक टन बना हुआ है इसके बाद भात करते हैं आनोे शेयरों की जो भी हम रेट आपको बता रही है उसमें आपको issalt tell आपको से pag इंए इस वीडियों में हम आपको रिक्सिव बारे में बीच में कि मार्कर इस परसेंटेजिए इससे पहले मॉंबाई कि और महाराश्टा की बात करेंगे अगर हम इसे में आगे बढ़ेंगे अगर पूने की बात करते हैं तो पूने में भी लगभग पूने प Puberc Leship little rate बना हुआ है जो भी हम आपको बतारे हैं उभी लंसम रेट अगर जालना की बात करेंगे तो जालना में TMT का रेट 55,700 रुपए प्रती मेट्रिक टन बना हुआ है जालना के बाद अगले सहर की तरफ चलते हैं अगर हम बात करेंगे नागपूर की तो नागपूर में भी TMT का रेट 54,300 रुपए प्रती मेट्रिक टन है अगले सहर की तर चलते हैं फिर एक बार रेट की तरफ बात करते हैं हम अगले शहर की यानि रायपूर की तो रायपूर में भी। करेंगे तिरपन हजार रुपए प्रति मेट्रिक टन बना हुआ है पिछले हफ़े भी यही रेट था आज भी यह रेट यानि रायपूर की रेट में कुछ खास चेंज़ल नहीं है हुआ है रायपूर के बाद बात करेंगे अगर हम रायगड की तो रायगड में टीम्टी का रेट 52,300 रुपए प्रति मैट्रिक टन अभी भी बना हुआ है यहां पे भी कुछ खास डिफरेंस नहीं आया है इसके बाद रायगड के बाद हम अगले शर्गी तरफ चलते हैं बात करेंगे गर हम गुजरात के एहमदाबाद की तो एहमदाबाद में अभी टीम्टी का यहां किनी किनी सहरों में रेट हाई भी हुआ है दे लिफासके बाद बात करते हैं भावनगर की तो भावनगर में टीम्टी के तरफ 57,400 रुपए प्रति मैट्रिक टन बना हुआ है यानी कि 57,400 रुपीज पर मैट्रिक टन के हिजाब से भी भावनगर पत्चिम पार की तरफ है में इसक के बाद चलते हैं पक्षिम मंगाल की तरफ बात करेंगे गर हम कौलकाता की 100 के रेड करें 2700 रुपे प्रतिमेट्री 2014 है गोवा के बाद अन्य शारों की बाद हम कर लेते हैं कि वहां पर क्या-komma रडिए उससे पहले एक बार फिर से बता देते हैं जो भी रहे हम आपको बता रहे हैं वो लंब शम बना हुआ है कोई भी बल्क चेंजेज मार्केट में देखने को नहीं मिल रहे हैं बात करेंगे अगर राजस्थान के जैपूर की तो जैपूर में अभी टीम्टी का रेट पच्पन हजार साथ सो रुपए प्रती मैट्रिक टन है यह हुआ रेट जैपूर का उसके बाद अन् अगर चूटा हुआ है अगर हम अपनी राजधानी यानि दिल्ली की तो दिल्ली में भी टीम्टी का रेट शपन हजार रुपए प्रती मैट्रिक टन बना हुआ है यहां पर भी चेंजेज आए हैं रेट में यहां पर बढ़ोतरी हुई है लेकिन बहुत ही माइनर बढ़ोत दिल्ली के बाद अन्य सहरों की तरफ बात कर लेते हैं कि वहां पर क्यारेट चलने हैं अगर हम बात करेंगे अन्य सहरों की तुस्से पहले बढ़ फिर से बता देते हैं जो भी सहर अगर आपका इस वीडियो में है अगर छूटा हुआ है तो आप हमें कमेंट कीजिएगा और कमेंट के जरी हम आपको बताएंगे कि आपके सहर में क्या रेट अभी चलना है क्योंकि इंडिया में बहुत सारे सहर हैं उनको एक वीडियो में कवर कर पाना बहुत ही मुश्किल है तो जो मुख्य सहर है उनको हमने एड किया है और बहुत सारे सहर छूट भी गया है त तो अगर आपका सहर उन में से है जो सहर हमसे छूट गया है तो आप हमें कमेंट कीजिएगा और हम कमेंट के जरीए ही आपको बता देंगे कि आपके सहर में क्या रेट है अगर आपको जीस्टी के साथ रेट से यह तो हम आपको जीस्टी के साथ भी रेट प्रवाइड कर दे से बता देते हैं इस वीडियो में अगर आपका शहर नहीं लिया गया है तो आप कमेंट कीजिएगा कमेंट के जरी हम आपको बता देंगे कि आपके सहर में टीम्टी बार का क्या रेट चल ला है चलिए रेट में फिर से आगे बढ़ते हैं अने शहरों की तरफ देख लेते हैं बात करेंगे अगर हम चैन्ने यानि मदरास की तो मदरास में भी टीम्टी का रेट अठावन हजार दो सो रुपए प्रति मैट्रिक टन बना हुआ है यहा हमें कमेंट कीजिएगा कमेंट के जरी हम बता देंगे कि आपके सहर में क्या रेट है भी टीम्टी का और जो भी रेट हम बता रहे हैं आपको इस वीडियो में आपको उसमें अठारफ प्रतिशत अलग से जीएस्टी एडड करनी पड़ेगी तो मार्केट में आपको बहुत्री आया है अगर फोरकास्टिंग के हम बात करते हैं तो अभी आगे वाले दिनों में हमको मेध है कि आगे आने वाले दिनों में रेट जहां कैवी होंगे वहां पर डाउन होंगे तो अब भी अगर परचेस कर सकते हैं लेकिन जो भी रेट में अगर उतार चड़ा ह होगा तो बहुत ही माइनर होगा बहुत ही हूज लेवल पर नहीं होने वाला है तो यह बात हो ही बैंगलोर की अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं अन्य शहरों की तरफ देख लेते हैं कि बाकी के सहरों में भी TMT का रेट क्या-क्या बना हुआ है अगर TMT का रेट हम बात कर कर घर मासाम की तो आसाम मेंवी TMT का रेट अठावन हजार पाँंसोर प्रतिमैटेक तं बना हुआ है और वीडियो के अंत' मैं हम बात कर लेते हैं बिहार का तो बिहार में भी TMT का रेट बात करें कर और बिहार में GST के साथ TMT का रेट 72,500 रुपए प्रती मैट्रिक टन बना हुआ है बिहार का रेट हमेशा हमेशा हमको कमेंट के जरी पूछा जाता है कि बिहार का रेट क्या है तो हमने आपको विज जिस टी बता दिया है कि बिहार में भी TMT का रेट क्या बना हुआ है यह ब जल्दे मिलते हैं आपसे धन्यवाद